फर्जी डिग्री, फर्जी कोर्स, फर्जी सर्टिफिकेट, फर्जी डिप्लोमा वाले अब सावधान हो जाएं। जी हाँ दोस्तों, इससे पहले भी मैंने आप लोगों को सेशन प्रोवाइड किया है और मैंने ये इत्तलाह किया है भाई सावधान हो जाएं, और अब वास्तव में सावधान होने की आवश्यकता है। देखा गया है दोस्तों, UPSSSC 2023 में VACANCY आई हुई थी AUDITOR ASSISTANT ACCOUNTANT की, वहीं 2024 में भी, में भी सेम VACANCY आई हुई है AUDITOR ASSISTANT ACCOUNTANT की। और उसमें बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं, मतलब बहुत सारे बच्चे ह्यूज अमाउंट में, जिन्होंने फर्जी आवेदन किया है। किसी के पास ओ लेवल नहीं है तो उन्होंने आवेदन कर दिया है, किसी ने किसी यूनिवर्सिटी से, जैसे कानपुर यूनिवर्सिटी या कहीं की कुछ यूनिवर्सिटीज़ हैं जो फर्जी करा रही होती हैं तो वहाँ से बनवा लिया है पैसा देकर या जैसे भी जुगाड़ से। कुछ लोगों ने बीकॉम नहीं था बीकॉम बनवा लिया है, एमकॉम नहीं था एमकॉम बनवा लिया है। तो भविष्य मत खराब करिए अपना। मेरा बस सलाह है, सजेशन है, अपील है। अगर नहीं है तो फिर और वैकेंसीज हैं, अदर वैकेंसी, वैकेंसीज हैं, उनके लिए आप तैयारी करें, प्रिपरेशन करें, बेहतर से बेहतर होगा आपका। लेकिन अगर इसमें नहीं है, आप योग्य नहीं है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया फुलफिल नहीं कर रहे हैं, तो ज़बरदस्ती घुसने की आवश्यकता आपको नहीं होनी चाहिए। और एटलीस्ट ये भी सोचना चाहिए आपके जो फ्रेंड्स हैं, जो आपके भाई हैं, जो आपकी बहन है, जो आपके दोस्त हैं, जिन लोगों ने आवेदन किया है, जिनकी योग्यता है, एटलीस्ट वो तो सिलेक्ट हो जाए भाई। मतलब ये कौन सा कौन सी बात यहाँ निकल के आ गई कि हम ना खाएंगे ना खाने देंगे, हैं? मतलब वहाँ तो ठीक है कुछ जगहों पर कि भैया ना खाएंगे ना खाने देंगे, मतलब ना घूस लेंगे ना लेने देंगे हम, वो तो ठीक है। लेकिन यहाँ पर नहीं ठीक है कि ठीक है हम एग्जाम में ज़बरदस्ती बैठेंगे और हम ज़बरदस्ती फाइट करेंगे और आपका फिर मेरिट जो है गिराएंगे और आपका सिलेक्शन होने नहीं देंगे। बहुत सारी चीज़ें हैं। हालांकि ऐसा नहीं है कि आप फाइट करेंगे और अगला जो है जो तैयारी कर रहा है वो फाइट नहीं करेगा, लेकिन मुझे लगता है कि इसकी आवश्यकता नहीं है, है ना। मतलब पूरा एकदम नीट एंड क्लीन एकदम हो एग्जैक्टली। अगर इस VACANCY को लेकर हम बात करें तो अच्छा हो, मतलब कोई पेंच ना हो, फंसने का कोई मतलब चांस ना हो। चूंकि आपने आपको पता है कि जब नोटिफिकेशन में साफ साफ मेंशन कर दिया गया है, साफ साफ मेंशन किया गया है, इसमें कोई if but की बात ही नहीं है कि बीकॉम मतलब कॉमर्स में आप ग्रेजुएट हैं प्लस और किसी मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से, ठीक है, वो तो पता है आपको, भारत में विधि द्वारा मान्यता प्राप्त किसी यूनिवर्सिटी से, ठीक है, विश्वविद्यालय से, और ओ लेवल आपके पास होना चाहिए। अब कुछ लोग ओ लेवल समकक्ष का रोना रो रहे हैं, कुछ लोग अलग अलग अपना वो अलाप रहे हैं, है ना, बोलते नहीं अलापना। तो भैया आप सावधान होने की आवश्यकता है। मैं कुछ चीजें आपको दिखाना चाहता हूं यहाँ पे, और दिखाना तो नहीं चाह रहा था, लेकिन मैंने कहा वैसे भी आपको पता है, मुझे पता है कि आपको पता है, लेकिन मुझे पता है कि आपको पता है, लेकिन फिर भी मैं आपको बताना चाह रहा हूं, ठीक है। देखिए क्या बताना चाह रहा हूं, ध्यान दीजिएगा दोस्तों। जैसे यहाँ पे अभी आ, किसी ने कमेंट किया था, आप देखिएगा यहाँ पे किसी ने कमेंट किया था, ये मैंने नाम मिटा दिया है क्योंकि क्या मतलब है। अब इन्होंने कहा है कि चैट हमारे ही हमारे ही किसी वीडियो पर चैट इनका हुआ है, मतलब ऐसे बहुत सारे हैं, लेकिन मैं आपको एक दिखा रहा हूं एग्जाम्पल के पार्ट पर। ये अच्छा है क्या? आप खुद सोचिए क्या ये सही है?
आप डिसाइड करिए क्या ये सही है। मेरे ही वीडियो पे किसी चैट पर इन्होंने क्या लिखा है कि इसमें शॉर्ट लिस्टेड मैं भी हूं, बट मेरे पास अब, मेरे पास तब ओ लेवल सर्टिफिकेट नहीं था, अब किया हूं ओ लेवल। मतलब अब तब का मतलब जो वैकेंसीज 2023 वाली थी जिसका एग्जाम डेट आ गया 5 जनवरी, ठीक है, लेकिन एग्जाम दूंगा मैं भी। अब हंस रहे हैं भाई साहब, ये बताइए क्या ये किस एंगल से सही काम कर रहे हैं ये? मतलब इन भाई साहब को इनका नाम मैंने छुपा दिया, मुझे पता है इनका नाम क्या है, आ, मैंने छुपा दिया। मैंने कहा लोग गाली देंगे, एब्यूज करेंगे लोग, क्योंकि पब्लिक प्लेटफॉर्म है तो लोग कुछ भी कर सकते हैं, है ना। तो फालतू में इनका नाम लेकर लोग गाली देंगे, इनको एब्यूज करेंगे, बद्दुआ लगेगी इनको। क्योंकि कहते नहीं कि किसी की दुआ लो, अगर दुआ ना ले पाओ तो ठीक है, बद्दुआ मत लो, ये कहते नहीं लोग। तो इन भाई साहब का अगर नाम मैं डिस्क्लोज कर देता तो इनको लोग मतलब गाली भले ऐसे ना देते, लेकिन अंदर से अंदर कोसते बहुत, कहते नहीं रूह, रूह जो है अंदर से अंदर लोग जो है उनका अंदर से वो कोसते बहुत, तो कोसते तो इनके जो है आह लगती लोगों की। कहते हैं कि आह लगे अगर आपको तो फिर बड़ी प्रॉब्लम होती, तो इसलिए इनका नाम मैंने यहाँ पे डिस्क्लोज नहीं किया, मतलब मेंशन नहीं किया है, मैंने मिटा दिया है, ठीक है। तो इन भाई साहब का कहना यह है कि हम ओ लेवल तब नहीं थे, लेकिन अब मैंने कर लिया है कि फिर भी मैं एग्जाम दूंगा। बताइए क्या आप खुद सोचिए, अगर आप मेरा वीडियो देख रहे हैं भाई साहब गुप्ता जी, तो आप मुझे ये बताइए क्या ये सही आप करने जा रहे हैं? हाँ, मतलब आप एग्जाम देंगे, चलिए ठीक है, मान लीजिए आपका स्कोर अच्छा हो गया, भगवान करे आपका स्कोर अच्छा भी हो, आप भविष्य में एग्जाम दें, आपका सिलेक्शन भी हो। मैं चूंकि पढ़ाता हूं तो मेरा तो ये रहता है पॉजिटिव बातें करता हूं मैं, लेकिन इस VACANCY में जब आप नहीं हैं तो आप जो बच्चा मान लीजिए थोड़ा कमजोर होगा आपसे, जो भी होगा, तो अगर मेरिट बनेगी तो आप उसमें आएंगे, जाएंगे सर्टिफिकेट डीवी कराने, बाहर वैसे भी हो जाएंगे आप, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में बाहर वैसे भी होने वाले हैं आप, है ना। पक्का सिलेक्शन तो होगा नहीं, आपको, आपको भी पता है कि आपका सिलेक्शन नहीं होने वाला है। तो यार एग्जाम देने का मतलब बैठने में क्या, बैठने आप क्यों जा रहे हो एग्जाम में, एग्जामिनेशन हॉल में, मतलब एग्जाम देने बेसिकली आप क्यों जा रहे हो आप? चूंकि उसने क्या किया, हम लोगों ने इस पर चर्चा किया था कि जैसे यूपी ट्रिपल एस सी ये आईटीआई इंस्ट्रक्टर की VACANCY आई हुई थी, तो उसमें एक बार फॉर्म भरवाया गया था, और बाद में जब लोगों ने वहां पे जाके, चूंकि 2400 समथिंग VACANCY थी, तो लोगों ने जाके जब आयोग में उनके आयोग के अध्यक्ष से लोगों से जब वहां बातें करी तो दोबारा पोर्टल खोला गया और सर्टिफिकेट IT वो, वो होता है उसका सी I T S का, C T, C T I S या सी I T S बोलते हैं, आ, उसका होता है जो है कोर्स अलग होता है ना, I T I वालों, I T I वाले करते हैं, तो C T I, C T I भी बोलते हैं, सी I T S भी बोलते हैं, दोनों बोलते हैं, है ना, दोनों उसका आप देखेंगे दोनों उसको बोलते हैं, सी टी I भी बोलते हैं, सी I T S भी बोलते हैं, सी आई कहीं कहीं बोलते हैं। तो सी टी I जो लोगों ने जो है अप्लाई नहीं किया था, उन लोगों ने भी अप्लाई किया था, मतलब आवेदन किया था जिनका सी टी I नहीं था, ठीक है। तो दोबारा पोर्टल खुला, अप्लाई वहां पे दोबारा पोर्टल में क्या किया गया, अपलोड करवाया गया, तो अब बच्चे छट गए। तो हम लोगों ने प्रयास किया कि एटलीस्ट एक बार पोर्टल खुल जाए और जो लीगल जेन्युइन बच्चे हैं वो जो है सर्टिफिकेट अपलोड करवा दिया जाए ओ लेवल का, तो पूरा फिल्टर हो जाएगा और वो लोग एग्जाम देने जाए। अब चूंकि भाई सॉफ्टवेयर को थोड़ी थोड़ी ना पता है, आपने फॉर्म भरा, आपके पास ओ लेवल है या नहीं, आपने यस कर दिया, अब आपका हो गया शॉर्ट लिस्ट में, तो अरे भैया अब, अब मैं तो शॉर्ट लिस्ट हो गया, मैं तो शॉर्ट लिस्ट हो गया, मैं, मैं तो शॉर्ट लिस्ट हो गया UPSSSC में ASSISTANT ACCOUNTANT AUDITOR में, आप चिल्ला रहे हो, खुशियां मना रहे हो, और एग्जाम आपका एडमिट कार्ड भी रिलीज होगा और आप जाओगे एग्जाम देने, क्वालिफाई भी हो गए आप, तो आपको पता है कि अंतिम चयन आपका होगा नहीं, डीवी में आप बाहर हो जाओगे, है ना। तो ये चीजें मत करो। और जो फर्जी वाले हैं, फर्जी वाले के लिए, फर्जी वालों के लिए ये है। अब देखो, शिक्षकों के प्रमाण पत्रों की निगरानी जांच पूरी, अब तक सत्ताईस, दो हजार सात सौ अड़सठ पेपर पर केस हो गया है। और ये देखो हमारे अयोध्या का केस है, मतलब हमारे अयोध्या क्या हमारे परिचित हैं ही हैं फिलहाल वो। फर्जी डिप्लोमा का प्रमाण पत्र लगा बन गया सहायक उप निरीक्षक एफआईआर। देखो भर्ती परीक्षा में आप सहायक उप निरीक्षक लेखा भर्ती परीक्षा में फर्जी शैक्षणिक दस्तावेज के जरिए एक अभ्यर्थी चयनित हो गया। गोपनीय शिकायत पर जब जांच हुई तब इसका खुलासा हुआ। भर्ती बोर्ड के भर्ती बोर्ड के डीएसपी एहसान उल्लाह खान ने शुक्रवार को हुसैनगंज थाने में अभ्यर्थी पर एफआईआर दर्ज कराई। उसका चयन भी निरस्त कर दिया गया है, चयन भी निरस्त कर दिया गया। वर्ष 2021 में सहायक उप निरीक्षक लेखा पदों पर सीधी भर्ती में अयोध्या के, मतलब भाई हर जगह लोग ऐसे होते हैं, केवल अयोध्या में नहीं होते हैं, ठीक है। अयोध्या के ओमपुरम कॉलोनी निवासी कृष्ण कुमार गिरी, ठीक है, कभी हमारे साथ पढ़ाई कर रहे थे ये, ठीक है, तैयारी कर रहे थे। कृष्ण कुमार कृष्ण कुमार गिरी का उप निरीक्षक लेखा पद पर हुआ था चयन, लेकिन जांच में उसका पीजीडीसीए का प्रमाण पत्र फर्जी मिला। वो आजकल नहीं कि गली मोहल्ले में संस्थान है, पीजीडीसीए बना देते हैं लोग, है ना, संस्थान वाले, और कहते हैं ठीक है जाओ। तो अब निकला, अब वो नौकरी जो किए थे, जो सैलरी उनको मिली होगी वो रिकवरी होगी, ऊपर से केस चलेगा, ऊपर से कोई एग्जाम दे नहीं पाएंगे, तो तो भविष्य खराब हो गया उनका, है ना, ठीक है। अब इसमें होता क्या है आपको भी पता है कि अगर मान लीजिए आप आवेदन फर्जी, जैसे चलो ठीक है एक, एक बात पर हम मान ही लेते हैं, एक पार्ट पर कि चलो आपकी नौकरी लग गई, ठीक है, पूरा जीवन आप डर डर के नौकरी करोगे। अगर फर्जी दस्तावेज पर आप, आपको नौकरी मिल भी गई तो पूरा जीवन आप डर डर के नौकरी करोगे, और किसी खुदा ना खास्ता <clears throat> किसी को अगर पता चल गया आपके बहुत खास करीबी कि आपने फर्जी डिप्लोमा या फर्जी सर्टिफिकेट पे आपको नौकरी मिली हुई है, तो आज तो आपका हितैषी है साथ में, ठीक है, कभी कुछ हल्का सा हुआ वो सेक दिया तो आप रिटायरमेंट अगर हो रहे होंगे उस दौरान भी पता चलेगा रिकवरी होगी, तो पूरा पूरी रिकवरी भी होगी, जितना पूरा आपने सर्विस किया होगा पूरी रिकवरी होगी, और सजा अलग से होगा, कारावास अलग से होगा। तो और मुझे लगता है डर डर के नौकरी करोगे आप, खुद आप डरे रहोगे कहीं पकड़े ना जाए, कहीं ऐसा ना हो जाए। तो मुझे लगता है देखो यार, ठीक है, अपने दोस्तों का साथ दो आप, ठीक है, फर्जी वाले जो हैं प्लीज वो आवेदन इसमें ना, मतलब अगर किए हैं तो ना जाएं। शॉर्टलिस्ट हो गए हो तो बहुत बड़ी बात थोड़ी ना यार, वो शॉर्टलिस्ट तो <laughs> एक नंबर अगर कोई पाया है पेट में, क्योंकि VACANCY स्पेशल VACANCY है, तो कोई पेट में एक नंबर पाया है, माइनस मार्किंग माइनस ना हो, जीरो ना हो, एक नंबर पर भी सिलेक्शन हुआ है, है ना, आपको पता है। तो मेरा कहने का आशय यही है कि आपको भी पता है कि इसमें स्पेशल VACANCY है तो इसमें बीकॉम वालों के लिए है और ओ लेवल वालों के लिए, तो रहने दीजिए। हाँ, अगर आपके पास ओ लेवल नहीं है, मेरे बहुत सारे वीडियोस हैं, मैंने वीडियोस क्या, मैंने बहुत लोगों को करा दिया, मैंने खुद बहुत लोगों को अवेयर करा के करा दिया, ओ लेवल कर लो, हो गया। मेरे पास अभी तो मैं दिखाऊं आपको, बहुत सारे मेरे पास मैसेज आए हुए हैं, बहुत सारे, मैं आपको दिखा सकता हूं, यही दिखा सकता हूं मैं आपको कि sir thank you so much, आपने बताया कहा था और लास्ट ईयर, और मैंने ओ लेवल कर लिया, मेरा कंप्लीट हो गया। आप देखिए, अब हो सकता है आपको मैं आपको दिखाई देता हूँ, ठीक है। देखो ओ लेवल, देखो यहाँ पे आ, मैं आपको अभी आप कहोगे ना हाथ कंगन को आरसी का, पढ़े लिखे को फारसी क्या है ना, वो कहते नहीं है। देखो थैंक you sir, ये उन्होंने भेजा है मुझे, ये अपना स्कोर कार्ड रिजल्ट भेजा है, ठीक है, कि सर जो है मेरा हो गया है जनवरी वाले में, मतलब लास्ट ईयर उन्होंने अप्लाई किया था, ठीक है, ये हुआ है, ठीक है। और यहाँ पे ओ लेवल सर्टिफिकेट कुछ लोगों ने मुझे भेजा है, या कुछ लोगों ने सर्टिफिकेट भेज दिया मुझे अपना ओ लेवल का, हो सकता है आप देख रहे हो, ठीक है। सर देखिए हो गया है। और आ, कुछ लोगों ने भेजा है कि है सर मैं my name is ये, मैं आपका स्टूडेंट हूँ, ठीक है, मेरा very very thank you sir ji, I belong to Moradabad और मैं आपसे ज़रूर मिलूंगा, ठीक है। और I have qualified O level all paper in first attempt because of mister Dhirendra sir, thank you so much. आप देखिए यहाँ पे ये देखिए, अगर आप पढ़ पा रहे हो देखो क्या लिखा हुआ है, पढ़िए, मतलब इसमें क्या लिखा हुआ है, मतलब मैं ये नहीं बता रहा हूं कि मैं मैं जो है मैंने मेरी वजह से पास हो गए वो, ऐसा नहीं, मैंने इनिशिएट किया था, मैंने ये उन लोगों को बताया था, अवेयर कराया था। आप सर्च करिएगा यूट्यूब पे धीरे O level by Dhirendra sir, तो मेरे बहुत सारे वीडियो आपको मिलेंगे ओ लेवल के बारे में। तो उन्होंने कहा है सर मेरा नाम ये है, I have I, I am your student, I have qualified O level all paper in first attempt because of Mr. Dhiren sir, thank you so much sir. उन्होंने मेरा पुराना चार्ट भी, पुराना चैट मतलब है, पुराने चैट को भी दिखाया, सर आपसे मेरी चैट हुई थी और ये है, ठीक है सर, आपसे जुलाई 2023 में बात हुई थी, आपसे जुलाई 2023 में बात हुई थी, ठीक है। देखिए मैंने उनको विश कर दिया है, थैंक यू सो मच, ठीक है, बेस्ट विशेष। देखिए आप देख रहे हैं चैट की नहीं देख रहे हैं आप, ठीक है, दिख रहा होगा। तो मेरा कहने का आशय ये है दोस्तों, ऐसे बहुत सारे मैसेज हैं, मतलब एक दो नहीं है, मैं ये आपको ये मैसेज दिखाकर मैं आपको मोटिवेट करना चाह रहा हूं। मेरा मेन मकसद है कि अगर आपने ओ लेवल नहीं किया है तो अभी समय है, वक्त है आपके पास, आप ओ लेवल कर लीजिए, ठीक है। और जो है आने वाली वैकेंसीज में आप उसमें बैठ जाएंगे। और अब 2023 में बहुत लोगों का ओ लेवल नहीं था, 24 वाले में अप्लाई किए हैं वो, 530 वाली VACANCY में ओ लेवल नहीं था, 1828 वालों में आवेदन आ, उसमें किए आवेदन, 1828 वाले में, क्यों? क्योंकि ओ लेवल हो चुका था, ठीक है। तो बेसिकली मेरा ज़्यादा टाइम लेने का यहाँ पे कोई मतलब नहीं, बस मतलब ये है ऐसे लोग एक, ये तो एक मैं आपको दिखा रहा हूँ, ऐसे बहुत सारे लोग हैं, लंबी लिस्ट है, कोई ग्रुप है, उस ग्रुप में तो पूरा फेक लोग चैट ही करते हैं कि हम आवेदन करेंगे, हम ये करेंगे, हम वो करेंगे। तो मेरा बस कहने का आशय लास्ट में यही है, और ये वीडियो बनाने का मेन मतलब यही था कि मैं लोगों को एक बार लोगों से अपील करूं। मैं चूंकि being educator, being teacher, being mentor, चूंकि मैं पढ़ाता हूं मैं, ठीक है, तो काफ़ी टाइम से पढ़ा रहा हूं, टीच कर रहा हूं, सबको पता भी है, तो मैं एक अपील कर दूं भाई साहब, ये मेरी प्रार्थना और मेरे तरफ से जो आपके दोस्त बेचारे जो गरीब घर से बिलोंग कर रहे हैं, जो कहीं से बिलोंग कर रहे हैं, वो लोग तैयारी कर रहे हैं, जो जेन्युइन है उनको जाने दीजिए और उनका सिलेक्शन होने दीजिए। आप उसमें मत घुसिए क्योंकि आप योग्य नहीं हैं इस VACANCY के, क्योंकि आपके पास जेन्युइन सर्टिफिकेट नहीं है, जेन्युइन कोर्स आपने नहीं किया है, ठीक है। तो बस यही है कि भाई अगर आपने अप्लाई किया है, आपका शॉर्टलिस्ट हो गया है, तो बहुत बड़ा तीर नहीं मार लिया है, क्योंकि एक नंबर भी जिसने, जिसको मिला था उसने भी शॉर्टलिस्ट, वो भी शॉर्टलिस्ट हुआ है और उसमें कोई जांच नहीं हुआ था। अब जो अभिलेख है मतलब ये प्रमाण पत्रों का जो है उसमें जांच नहीं किया गया था, वैसे ही सबको कर दिया गया है, ठीक है। अगर अपलोड करवाया जाएगा तो फिल्टर हो जाएगा कि हाँ कितने लोग फिर जा रहे हैं एग्जाम देने, तो इसलिए एग्जाम देने मत जाइए आप। बस कुल मिलाकर कहना ही चाहूंगा, एग्जाम देने मत जाइए आप। ये आप अगर एग्जाम देने नहीं जाएंगे ना तो खुद में आपको अच्छा सर्टिफिकेशन मिलेगा, आप खुद सेटिस्फाइड होंगे, आपको लगेगा मैंने बहुत अच्छा काम किया है। जीवन में कभी आपने कोई अच्छा काम अगर ना किया हो, अगर आप ये काम कर लेंगे, एग्जाम देने नहीं जाएंगे क्योंकि आपके पास योग्यता नहीं है, तो आपको अंदर से बहुत अच्छा लगेगा और पता नहीं कितने लोगों की दुआएं लगेंगी, प्रार्थना लोग आपके लिए करेंगे कि बहुत अच्छा आपने किया, ठीक है। तो अगर कुछ यहाँ पे घुसा होगा तो समझने का प्रयास करना, बाकी ठीक है। थैंक यू सो मच, नमस्कार, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, ठीक है, टेक केयर, बाय बाय।